नमस्कार, मैं doctor Shalu Verma metro hospital Faridabad में रूमेटोलॉजिस्ट हूँ। रूमेटोलॉजिस्ट माने गठिया स्पेशलिस्ट। तो आज मैं आपके सबके साथ कुछ एक कॉमन बीमारी तो नहीं है बहुत गठिया में, बट हाँ lupus नाम की बीमारी के बारे में कुछ शेयर करना चाहती हूँ। वैसे देखा जाए तो रूमेटॉइड या आर्थराइटिस, जो इन्फ्लेमेटरी आर्थराइटिस होते हैं जो हम रूमेटोलॉजिस्ट देखते हैं, लगभग दो सौ वैरायटीज़ होती हैं इनकी। उनमें से एक है lupus, जो औरतों में बहुत ज़्यादा कॉमन होती है। इसे एस एल ई के नाम से भी जाना जाता है। औरतों में जिस एज ग्रुप में कॉमन पाई जाती है वो है पंद्रह से पैंतालीस उम्र तक की एज ग्रुप में बहुत ज़्यादा मिलती है, बट हाँ बच्चों में या बड़ी उम्र में भी मिलती है lupus नाम की बीमारी। अब lupus ऐसा नहीं है कि बहुत रेयर है, बट हाँ अगर इसे इग्नोर कर दिया जाए या इसके बारे में जागरूकता ना हो तो वो बहुत प्रॉब्लम कॉज कर सकती है। सबसे पहले ये जानना ज़रूरी है कि कुछ कौन से ऐसे बेसिक सिम्टम्स हैं जिससे आपको पता लग सकता है कि आपको lupus हो सकता है। lupus हम एक बटरफ्लाई के रूप में उसको एक एलिसिट किया जाता है, उसका एक सिंबल माना जाता है lupus बीमारी का। बटरफ्लाई इसलिए क्योंकि इसमें, इस डिज़ीज़ में जब भी लेडीज़ धूप में निकलती हैं या धूप से बहुत ज़्यादा एक्सपोजर होता है तो चेहरे के इस हिस्से में एकदम रेडनेस हो जाती है, जलन होती है और ऐसा लगता है जैसे बटरफ्लाई की तरह वो रैश बन गया है। इसलिए इसे बटरफ्लाई से हम कोरिलेट करते हैं lupus डिजीज़ को। तो ये तो बहुत ही कॉमन और प्रोमिनेंट सिम्टम है कि आप धूप में जा रहे हैं, जलन हो रही है और इस हिस्से में बहुत ज़्यादा रैशेज़ हो रहे हैं। इसके अलावा बाल बहुत एक्सेसिव उसमें झड़ना, लेडीज़ के ज़्यादातर भी बाल झड़ते ही हैं, बट मैं उतना झड़ने की बात नहीं कर रही हूँ, इतना झड़ना कि गंजापन आने लग जाए और चेहरे के जैसे इस हिस्से पे कभी कभी बाल बहुत ज़्यादा हो जाने लग जाते हैं या मुंह में छाले बहुत ज़्यादा पड़ने लग जाते हैं, ओरल अल्सर जिसे कहा जाता है। प्लस बहुत कॉमन सिम्टम है इसमें आर्थराइटिस, जो रूमेटॉइड आर्थराइटिस की तरह ही होता है, जिसे हम गठिया बाय कहते हैं। तो सुबह उठने पर आपको बहुत ज़्यादा जकड़न होती है, हाथों के जो खासकर छोटे जोड़ हैं जैसे रिस्ट जॉइंट है या ये वाले जोड़ हैं, इनमें बहुत ज़्यादा सूजन आने लग जाती है और जैसे जैसे आपका दिन बीतता है वो सूजन धीरे धीरे कम भी हो जाती है, पेन भी कम हो जाता है। बट अगर आप इसका सही समय पे इलाज नहीं कराएंगे तो ओवर the time हाथों का जो शेप है वो ख़राब हो जाता है, बाहर की तरफ ट्विस्ट हो जाता है, इवन एल्बोज़ पे भी ये बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट करते हैं। तो जितने भी हमारे छोटे जोड़ हैं उन पे ये बीमारी असर करती है और उसमें धीरे धीरे डिफॉर्मिटीज़ आने लग जाती हैं। अब lupus स्पेसिफिकली एक ऑटोइम्यून डिजीज़ है जो सिस्टमिक डिजीज़ है। ऑटोइम्यून डिजीज़ माने जो हमारे बॉडी में इम्यूनिटी के सेल्स होते हैं जिनका मकसद होता है कि आ, हमारी बॉडी की रक्षा करना, कि हमें बाहर से कहीं से इन्फेक्शंस ना हो, उसमें हमारे इस डिजीज़ में हमारे ही बॉडी के जो सेल्स हैं वो हमारी बॉडी के अगेंस्ट काम करना शुरू कर देते हैं। तो कुछ ऐसे केमिकल्स जनरेट होते हैं जो हमारे ही बॉडी के बहुत सारे ऑर्गन्स पे टारगेट करते हैं। ये disease specifically multi system disease है, मतलब इसमें शरीर का कोई भी हिस्सा इफेक्ट हो सकता है। जैसे ये ब्रेन में भी आ सकता है, जॉइंट्स में मैं पहले ही बता चुकी हूँ, इसमें स्किन में बहुत तरीके के रैशेज़ आते हैं। कभी कभी तो पूरी स्किन ऐसे हो सकती है जैसे एकदम जल जाती है, कभी कभी कुछ कुछ जगहों पे पैचेस आ सकते हैं, किसी किसी को दाने आ सकते हैं, किसी किसी को सिर्फ इतना सा सिम्टम होता है कि हम मच्छर काटा पर वो इतना बड़ा निशान हो गया उसकी बात कि वो सही नहीं हो रहा है, जिसे हम अर्टिकेरिया के रूप में भी देखते हैं कि वो अर्टिकेरिया जैसे रैशेज़ होते हैं जो बहुत प्रोमिनेंट हो जाते हैं। कभी कभी लंग्स में बहुत ज़्यादा कॉमन सिम्टम है कि अचानक से ही कुछ ही दिनों में दोनों लंग्स में निमोनिया बनने लग जाता है या किसी एक पर्टिकुलर लंग में निमोनिया जैसी डिजीज़ होने लग जाती है। जब आप चेस्ट फिजिशियन को दिखाते हैं तो कुछ भी उसका रीज़न नहीं मिलता है कि क्या कारण है। ये एक सिम्टम हो सकता है lupus का। कभी कभी कुछ आ, ऐसे जो अंग होते हैं जिन पे lupus बहुत ज़्यादा इफेक्ट करती है, जो बहुत जल्दी डैमेजिंग हो सकता है, जैसे कि किडनीज़। किडनीज़ में अगर इन्वॉल्वमेंट हो, जिसको हम lupus नेफ्राइटिस कहते हैं, तो एक इमरजेंसी हो जाती है। इसके लिए हमें बहुत ही जल्द तुरंत इलाज कराना चाहिए। इसके अलावा ये मांसपेशियों पे भी असर कर सकती है, जिसे हम मायोसाइटिस कहते हैं। लंग्स में मैं आपको बता ही चुकी हूँ, लिवर पे भी इसका असर हो सकता है। प्लस अगर किसी को lupus है तो उसकी प्रेगनेंसी के दौरान भी हमें ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि lupus एज सच एक तो फर्टिलिटी एज ग्रुप में आता है, पंद्रह से पैंतालीस उम्र की औरतों में ज़्यादा होता है, जो फर्टाइल एज ग्रुप है लेडीज़ का। प्लस lupus के साथ साथ कुछ और ऐसे केमिकल्स बॉडी में बन जाते हैं, कुछ एप्ला नाम की चीज़ आ जाती है जिसकी वजह से प्रेगनेंसी ठहर नहीं पाती है, उसमें बाद बाद अबॉर्शन होने की टेंडेंसी होती है। तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि अगर आपको कुछ भी ऐसा लक्षण हो, स्पेसिफिकली स्किन में ऐसे रैशेज़ हों, जॉइंट्स में दिक्कत हो रही है, मुंह में छाले बहुत पड़ रहे हैं, या आपका कोई भी डॉक्टर आपको कहता है कि आपको lupus नाम की बीमारी हो सकती है, या आपका एक ए एन ए नाम का टेस्ट कराया जाता है जिसकी वैल्यू बहुत ज़्यादा होती है, तो ये सभी चीज़ें बताती हैं कि आप में lupus नाम का गठिया हो सकता है। अगर ऐसा कुछ भी है तो आपको तुरंत रूमेटोलॉजिस्ट को ज़रूर दिखाना चाहिए, क्योंकि lupus अगर माइल्ड है तो बहुत ईजिली ट्रीटेबल है, और अगर lupus किसी मेन टारगेट पे इफेक्ट कर रहा है तो वो डेफिनेटली इमरजेंसी है और उसके लिए बहुत जल्दी इलाज कराना ज़रूरी है। Thank you so much.